Good afternoon everyone, welcome back to Bihar Adda 24/7 में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। तो गाइज आप लोगों को जैसा कि पता ही है कि हेड मास्टर और सॉरी हेड टीचर और यहाँ पे जो हेड मास्टर हैं उन दोनों की अलग अलग वैकेंसी जो है यहाँ पर आपके सामने आ चुकी है बिहार में। तो हम लोग यहाँ पर जो बात करने वाले हैं कि हेड टीचर जिसमें कि चालीस हज़ार से भी ज़्यादा पदों पर वैकेंसी आई हुई है, उसका सिलेबस क्या रहने वाला है ध्यान से समझ लीजिएगा, क्योंकि हेडमास्टर और हेड टीचर इन दोनों का ही सिलेबस जो है वो अलग अलग रहने वाला है। मतलब पाठ्यक्रम जो है आपको ध्यान देना होगा कि दोनों का पाठ्यक्रम जो है थोड़ा सा डिफरेंट है। तो इसको अच्छे से हम लोग आज समझते हैं कि यहाँ पर क्या क्या आपके एग्जाम में आने वाला है, क्या क्या आपके सिलेबस में होने वाला है, उस पर बात करेंगे। तो जैसा कि आप लोगों को पता ही है कि चालीस हजार से अधिक पदों पर वैकेंसी जो है आउट हो चुकी है, ये आप लोगों ने देखा ही, ठीक है। और 6000 पदों पर हेडमास्टर की वैकेंसी जो है वो आउट हो चुकी है, ठीक है। जिसमें कि आप देखोगे कि यहाँ पर सारी कैटेगरी वाइज वैकेंसी जो है क्लियर कर दी गई है कि ये ये कैटेगरी में इतनी वैकेंसी रहने वाली है, महिलाओं के लिए क्या आरक्षण रहने वाले हैं, वो सारी चीज़ें आपको क्लियर हो गई होंगी। अब हम लोग सीधे मुद्दे की बात करते हैं कि आपका जो चयन प्रक्रिया होगी, मतलब एग्जाम का जो पैटर्न होगा वो क्या होने वाला है, मतलब जो आपका टेस्ट लिया जाएगा उसमें पैटर्न किस तरीके से रहने वाला है। तो ध्यान से यहां पर समझेंगे कि लिखित परीक्षा जो होने वाली है वो यहां पर दो भागों में बटी होगी, ठीक है। भाग एक होगा जिसमें कि 75 प्रश्न होंगे और भाग दो होगा उसमें भी 75 प्रश्न होंगे, यानी कुल प्रश्नों की संख्या जो होगी वो 150 होगी। यानी दो भागों में आपका पेपर होगा, भाग एक और भाग दो। यहीं पर अगर हम लोग भाग एक की बात करें तो सामान्य अध्ययन रहेगा आपका भाग एक में। यहां पर आप देख सकते हो कि यह पत्र दो भागों में विभक्त होगा, यथा भाग एक एवं भाग दो। भाग एक में सामान्य अध्ययन पत्र होंगे, इसमें प्राथमिक गणित, ठीक है, भाग एक में आपका प्राथमिक गणित एवं मानसिक योग्यता, राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय घटनाचक्र, सामान्य विज्ञान और भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन, भूगोल, भारतीय राजनीति इत्यादि शामिल होंगे, ठीक है। और वहीं पर अगर हम लोग भाग दो की बात करें, यानी जो पार्ट टू का पेपर होगा उसमें डीएलएड के जो विषय आपने पढ़े होंगे वो डीएलएड के विषय जो है यहां पर पूछे जाएंगे। यानी प्रधान शिक्षक के लिए डीएलएड विषय एक पत्र है, उक्त विषय पत्र में डीएलएड विषय के प्रश्न होंगे, मतलब जो डीएलएड में आपके विषय होंगे उन्हीं के प्रश्न जो है यहां पर आपको मिलेंगे, ठीक है। तो अभी हम लोग कंप्लीट सिलेबस पर भी बात करेंगे। यहां पर एग्जाम पैटर्न क्लियर हो गया होगा, ढाई घंटे का आपका पेपर होगा जिसमें कि दो पत्र में आपका पेपर आएगा, भाग एक और भाग दो। भाग एक आपका पचहत्तर नंबर का और अगला भाग जो दो होगा वो भी आपका पचहत्तर नंबर का होगा।
अब अगर हम लोग बात करें यहां पर कि किस तरीके से आपका जो कंप्लीट सिलेबस रहने वाला है, तो उसको थोड़ा सा ध्यान से यहां पर देखिएगा। तो ये आपका पूरा पाठ्यक्रम जो है, जो कि ऑफिशियल वेबसाइट से यहां पर मैं आपको बता रहा हूं सारी जानकारी। तो ये देखिए पाठ्यक्रम जो डीएलएड वालों के लिए होगा, मतलब जो डीएलएड के लिए <clears throat> जो आ, मतलब एक तरीके से कह सकते हैं कि जो लेवल होगा वो डीएलएड लेवल होगा, ठीक है, यानी जो भी आपने डीएलएड में पढ़ा है वो सारी चीजें यहां पर आपको मिलेंगी, ठीक है। चलिए तो इसको हम लोग इंग्लिश में देखते हैं थोड़ा सा क्या आपका रहने वाला है, यहां पे देख सकते हैं। देखिए ये आपका हेड टीचर के लिए सिलेबस जो यहां पर जारी किया गया है। तो भाग एक में 75 नंबर का पेपर होगा जिसमें कि जनरल स्टडीज आपका होगा, ठीक है, सामान्य अध्ययन। The subject of general studies will include question covering the following fields of knowledge, मतलब ये ये चीजों की नॉलेज आपके पास होनी चाहिए। अब कौन कौन सी, तो देखेंगे यहाँ पे जनरल साइंस यानी सामान्य विज्ञान जो है आपका होना चाहिए, Current affairs आपका होगा, Indian national movement and the part played by the Bihar in it, मतलब मुख्यतः पे आप देखोगे तो जो बिहार से रिलेटेड History है, बिहार से रिलेटेड जो भी इंडियन नेशनल मूवमेंट में पार्ट लिए गए थे उससे यहां पर प्रश्न पूछे जाएंगे। जियोग्राफी के वहीं पे प्रश्न पूछे जाएंगे, इंडियन Polity पूछा जाएगा, elementary mathematics and mental ability test, ठीक है, मतलब आपका गणित और मेंटल एबिलिटी टेस्ट भी होगा इसमें, ठीक है। सो यहां पर आप देख सकते हो किस तरीके से आपका जो पाठ्यक्रम है वो डिवाइड किया गया है, ठीक है। Details of the above mention subjects, अब इसको और डिटेल में यहां पर दे दिया गया है कि क्या-क्या आपको इन सारे सब्जेक्ट्स में भी पढ़ना है, मतलब ये और डिटेल में आपसे बता दिया गया है, ठीक है। तो ज्योग्राफी देख सकते हो, हमने अभी बात की थी, मैथमेटिक्स आप देख सकते हो यहां पर, एक सेकेंड, ठीक है, मैथमेटिक्स हो गया आपका। उसके बाद यहां पर जो आपका 75 नंबर का पेपर नंबर 2 होने वाला है, ठीक है, जो पेपर नंबर 2 होने वाला है उसकी हम लोग अगर बात करें, एक सेकेंड, तो इसको भी अंग्रेजी में हम लोग यहां पर देखेंगे। हाँ ये देखिए, ये पूरा आपको पाठ्यक्रम, हाँ ये सेम ही है, इसका हिंदी में बस यहां पे दे दिया गया है ट्रांसलेशन। तो बेसिकली आपका क्या-क्या आने वाला है तो आप देख सकते हो कि पहले पाठ्यक्रम में क्लियर कर दिया है कि भाग एक में जो सामान्य अध्ययन होगा, ठीक है, उसमें आपका जनरल साइंस हो गया, ठीक है, मैथमेटिक्स हो गया, मेंटल एबिलिटी टेस्ट हो गया, ये सारे होने वाले हैं। और जो भाग दो का है सिलेबस, वो साफ-साफ क्लियर कर दिया गया है कि जो भी आपने डीएलएड के अपने पाठ्यक्रम में पढ़ा होगा उन्हीं के लेवल का प्रश्न जो है आपसे यहां पर पूछा जाएगा, ठीक है। सो अगर आप सिलेबस को लेकर जो कंफ्यूजन था I think वो एकदम दूर हो गया होगा। तो दो भाग में आपका पेपर होगा, मैं दोबारा से बता देता हूं। पहला भाग है जिसमें कि 75 नंबर के प्रश्न आएंगे, ठीक है, 75 अंक होंगे, 75 प्रश्न होंगे, और उसी में ही आपका पूरा जो है सामान्य अध्ययन होगा, जनरल साइंस जिसमें कि हो गया, आपका Current affairs हो गया, इंडियन नेशनल मूवमेंट हो गया, और मैथमेटिक्स हो गया, ठीक है, और आपका मेंटल एबिलिटी हो गया। और उसी के साथ जो भाग दो है उसमें पूरा जो डीएलएड का सिलेबस जो होता है, ठीक है, डीएलएड में जो आपने पढ़ा होगा वो सिलेबस जो है यहां पर पूछा जाएगा। क्लियर है ये चीज? तो आई होप आपको ये क्लियर हो गया होगा। और बाकी जो भी स्टूडेंट एलिजिबल होंगे इसके लिए वो फॉर्म जो है फिल कर सकते हैं। और एलिजिबिलिटी आपको मैं बता देना चाहता हूं, दोबारा से याद दिला देना चाहता हूं कि एलिजिबिलिटी जो रहने वाली है वो आपकी, आप सबसे पहले तो शिक्षक होने चाहिए और कम से कम आठ वर्ष जो है आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए। मतलब मिनिमम एट इयर्स का एक्सपीरियंस अगर आपके पास है तो ही आप इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। क्लियर है ये चीज? चलिए, तो आशा करता हूं कि ये जानकारी आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गई होगी। और मैं आप सभी लोगों से अनुरोध करूंगा कि जितने भी बच्चे जो इस फॉर्म को फिल कर रहे हैं या ऐसा सोच रहे हैं कि हमें फिल करना चाहिए, आपको यहाँ पर देख रहे होंगे कि गूगल फॉर्म दिया गया है, चैट बॉक्स में पिंड है, उस पर आप लोग इस गूगल फॉर्म को जरूर फिल कर दीजिएगा, ठीक है। बिल्कुल कोई भी इस फॉर्म को फिल कर सकता है, ठीक है, लेकिन जो पाठ्यक्रम रहेगा, देखिए ऐसा नहीं है कि सिर्फ डीएलएड वाले ही फॉर्म को फिल कर सकते हैं, कोई भी कर सकता है। मतलब होना चाहिए वो टीचर और आठ वर्ष मिनिमम उसने कार्य किया हो, ठीक है, एज अ टीचर जो है आठ वर्ष उसने कार्य किया हो, उन्हीं को इसमें मौका दिया जा रहा है, ठीक है। चलिए, आशा करता हूं कि दी गई जानकारी से आप पूरी तरीके से संतुष्ट होंगे और अगर आपके स्टिल कोई डाउट बच गया है तो वो आप जो है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं, ठीक है। तो ये बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट सिलेबस नहीं है, एकदम सुलझा हुआ सिलेबस यहाँ पे दे दिया गया है, बेसिक बेसिक लेवल की पढ़ाई है, ठीक है। और अगर आपका जो डीएलएड वाला पाठ्यक्रम है वो भी आपको यहाँ पे कवर करना होगा, उससे भी प्रश्न जो है पूछे जाएंगे, ठीक है। Okay, thank you, good bye.